राजनीति के सुपरहिट मुकाबले यानी दिल्ली चुनाव का बज चुका है बिगुल। Third Degree के इस सीजन में Aaj Tak की political investigation team interrogate करेगी राजनीति के दिग्गजों को। आज की पीआईटी हैं अंजना ओम कश्यप, श्वेता सिंह और पुण्य प्रसून वाजपेयी। इनके सामने हैं BJP प्रवक्ता Shahnawaz Hussain.
BJP के राष्ट्रीय प्रवक्ता Shahnawaz Hussain जी, इस देश की स्थिति क्या ऐसी आ गई है कि सरकार जनता से हट के दिखाई देने लगे, जनता की जो हालत है उसके साथ खड़ी ना हो?
नहीं, सरकार जनता की सरकार है, जनता की चुनी हुई सरकार है और सरकार वैसी दिखाई देती है।
पॉलिसी से भी?
पॉलिसी भी। एक गरीब का बेटा देश का प्रधानमंत्री है, गरीब की चिंता करता है।
लाल बहादुर शास्त्री रईस थे,
वो नहीं, वो भी एक गरीब घर में पैदा हुए।
पहली बार तो नहीं हुआ,
नहीं, पहले जो भी प्रधान, अटल बिहारी वाजपेयी भी एक गरीब परिवार में पैदा हो के आए।
सामान्य परिवार से एकदम आए।
सिर्फ नेहरू गांधी परिवार का छोड़ दे तो बाकी लोग तो सामान्य परिवार से आए।
आपको लग नहीं रहा है कि प्रोपेगेंडा और प्रचार के सवार हैं आप लोग, उड़े जा रहे हैं, ऐसा नहीं लगता है?
जनता हमारे साथ है, अगर आप ये कहते तो हम मानते। चार चुनाव हुए हैं, महाराष्ट्र जीता, झारखंड जीता, हरियाणा जीता, जम्मू कश्मीर के अंदर भी हमने परचम लहराया और इसलिए साबित होता है कि देश की जनता हमारे साथ है। कोई क्या कहे इसकी परवाह क्या होगी, परवाह होगी जनता की। और अगर जनता हमें जिता रही है तो आप कैसे कह सकते हैं कि हम उन पर प्रभाव नहीं रखते।
यही वो वजह है कि दिल्ली आप लोग के लिए एक ऐसी टेस्ट बन गया और पसीने छूट रहे हैं।
हर चुनाव में पसीने हमारे छूटते हैं क्योंकि हम मेहनत करते हैं और सामने वाले का पसीना छुड़ा देते हैं जिस दिन रिजल्ट आता है।
कितने मंत्री गए थे महाराष्ट्र चुनाव प्रचार करने के लिए?
करीब करीब मैक्सिमम लोग गए थे।
सभी मंत्री कितने गए थे?
मैं गया था, अब म, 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 जिनकी डिमांड थी सब गए थे।
कैबिनेट मंत्री कितने गए थे?
और दिल्ली में, दिल्ली में सब लोग रहते हैं ना,
लेकिन इस तरह से लेकिन इस तरह से ये जो विज्ञापन करना पड़ रहा है, एक वक्त पर अच्छे दिन के गाने बजा करते थे, अब आपको बस एक ही शख्स दिखता है, उसी के इर्द गिर्द आपका पूरा प्रोपेगेंडा।
एक ही उसी को तो एक्सपोज करना है।
क्यों क्यों रणनीति बदलनी पड़ी?
ये शख्स झूठ का पुलिंदा है, ये शख्स धोखा, धोखे का दूसरा नाम है। ये ऐसा शख्स है जिसने अपने बच्चों की कसम खाई थी कि कांग्रेस का साथ नहीं लेंगे और कांग्रेस की गोद में बैठ गया था। ये शख्स वो है जो 26 जनवरी के दिन कह रहा था कि परेड नहीं होने देंगे और इस साल वीआईपी पास मांग रहा है। ऐसे शख्स को जो जैसा है, इसलिए अभी तक उसका मुकाबला कांग्रेस के लोगों से था। इस बार arvind kejriwal को डॉक्टर अमित शाह मिल गए हैं, जो केजरीवाल के हर सवाल का जवाब रखते हैं और केजरीवाल के हर मर्ज का इलाज रखते हैं।
डॉक्टर अमित शाह 10 तारीख के बाद अगर मान लीजिए BJP हार जाती, अगर हो
यस, कोई अगर मगर नहीं है, कॉन्फिडेंस है, कॉन्फिडेंस है। आप देखिए, किसी बॉडी लैंग्वेज एक्सपर्ट को बुला लीजिए आप,
नहीं, आप नहीं नहीं तमाम बॉडी लैंग्वेज वाले नेता हमारे साथ बैठ रहे हैं और सभी यही बात कह रहे हैं जो आप कह रहे हैं।
तो नहीं, वो कौन क्या कह रहा है मैं नहीं जानता। BJP का प्रवक्ता Shahnawaz Hussain Third Degree में पुण्य प्रसून वाजपेयी जी को कह रहा है, पहले भी मैं आया हूं आपके Third Degree में, आज भी मैं कह रहा हूं कि हम जीतेंगे और जीत कर फिर से आपके सामने बैठेंगे।
हफ्ता पहले आपकी जनसभा को मैं सुन रही थी, आपने कहा था कि बहुत पॉजिटिव प्रचार हमारा है, पॉजिटिव होना चाहिए। ये जो अभी सारी शब्दों का इस्तेमाल आपने किया है arvind kejriwal के लिए, वो पॉजिटिव है।
ये पॉजिटिव नहीं,
अगर आप उन्हें upadhravi gotra कहते हैं, जिसका एक खास मतलब होता है, आप उपद्रवी पार्टी कह सकते हैं, उपद्रवी शख्स कह सकते हैं, लेकिन upadhravi gotra कहना,
देखिए उनकी जो सोच है उसकी तरफ इशारा किया है। उनका जब मुख्यमंत्री नहीं बने तो धरना किया वो चलेगा, लेकिन मुख्यमंत्री बनने के बाद उनके अंदर काम करने की क्षमता ही नहीं है। कहा कि भाइयों बहनों आ जाना, हम एप्लीकेशन लेंगे, छत पर भाग गए, फिर वहां से निकल कर भाग गए। और उनचास दिन के अंदर जो वादा किया, जो उनचास दिन सरकार में रहे, सरकार में रहने के बाद अब फिर से नया घोषणा पत्र ले आए। इसका मतलब ये जो पुराना घोषणा पत्र था वो फर्जी था, फेक था, उसको हटा दिया, एक नई बात लेकर आए हैं। अगर पुराने पर कायम रहते तब भी मानते
आप लोग घोषणा पत्र की परंपरा खत्म कर रहे हैं अब विजन डॉक्यूमेंट अब यही होगा।
नहीं। हम लोग तो विजन लेकर आ रहे हैं, हम लोग घोषणा पुरुष तो arvind kejriwal हैं, हम लोग विजन वाले हैं।
नहीं, सत्ता में रहेंगे तो आप कोई भी परिभाषा गढ़िएगा। अभी आपने गोत्र को लेकर जो कहा, चुनाव आयोग के संविधान में इस बात का जिक्र है, जाति, धर्म, गोत्र।
नहीं, हमने वो जाति, हमने जाति वाला गोत्र नहीं कहा, नहीं हमने जाति वाला गोत्र नहीं कहा, हमने उनकी सोच का गोत्र कहा है।
आप इन शब्दों नहीं, गलत मत कीजिए, आप परिभाषा नहीं गढ़ना चाहते हैं। कौन समझेगा इसको? कौन समझेगा हुजूर?
वो हमारा इशारा उस तरफ नहीं है, हमारा इशारा उनके जाति पर नहीं है, ना उनके गोत्र पर है। भारतीय जनता पार्टी जात पात धर्म में कोई भेदभाव नहीं रखती। हम ये मानते हैं कि हम किसी की जात को लेकर कभी हमला नहीं करते, कभी अटैक नहीं करते।
तो बौखलाहट में भाषा लड़खड़ा गई आपकी पार्टी की।
किसकी?
प्रचार में जब लिखते हैं कम से कम चार लोग तो प्रूफ रीड करते होंगे, गोत्र का मतलब तो समझते होंगे।
देखिए, गोत्र तो आम आदमी पार्टी के लोग बना रहे हैं ना, ये कह रहे हैं देखो गोत्र लिख दिया। हमने जो लिखा है वो जनता को भी मालूम है और हमें भी मालूम है हमने क्या लिखा है।
नहीं, इसका मतलब आप उस दिशा में सिर्फ जा रहे हैं कि चुनाव लड़ना पहला और आखिरी इस देश में खुद को सफल बनाने की दिशा में बढ़ता हुआ कदम है, एकमात्र यही है।
ये, ये आम आदमी पार्टी, एक आम आदमी का ध्येय है, ये एक आम आदमी पार्टी का ध्येय है, ये हमारा ध्येय नहीं है।
नहीं नहीं, किसी भी व्यक्ति के लिए इसका यही बात मनमोहन सिंह की सरकार कहा करती थी साहब।
हमारे लिए सत्ता सेवा का माध्यम है।
उस समय आप लोग भी कहते थे ये कौन सी बात कह रहे हैं, उन्होंने तमाम घोटाले कर रहे थे, आप लोग उंगली उठा रहे थे, वो कहते थे हम जीत कर आए हैं।
आज
आज आप कहते हैं हम गोत्र का मतलब ये निकालते हैं, चार बच्चे का मतलब वो निकालते हैं, क्या मतलब है ये?
नहीं गोत्र, हम आज जो कह रहे हैं, आज तो एक्सपोज हो गए ना। मैं आपके प्रोग्राम में आने से पहले वो एक्सपोज हम जो आज हुआ है कि आम आदमी पार्टी कहती है कि हम बहुत साफ सुथरे हैं, लेकिन इकतीस फर्जी कंपनियां बना रखी हैं जिनके डायरेक्टर चेयरमैन झुग्गी में रह रहे हैं, कोई मंदिर का एड्रेस है, पचास पचास लाख रुपया चंदा लिया है, वो एक्सपोज हो गए। और जो विदेश से भी पैसा आ रहा है, जो विदेशी पैसा पहले किसी और के नाम आता है, फिर उस पैसे को ट्रांसफर करते हैं, इसलिए वो पूरी तरह एक्सपोज हो गए।
नहीं, एक्सपोज हो गई आपके, सरकार आपकी, ईडी आपके पास है, इनकम टैक्स आपके पास है, सीबीआई आपके पास है, कार्रवाई कीजिए।
अभी अभी चुनाव है ना, वो सब वो कार्रवाई होगी ना, कार्रवाई होगी, कोई ये गलतफहमी ना रखे कि कार्रवाई नहीं होगी।
नहीं नहीं, कार्रवाई कीजिए ना, वो जो जेल में डालिए सबको ना। एक्स
नरेंद्र मोदी की सरकार किसी को बख्शने वाली नहीं है, कार्रवाई होगी। लेकिन अभी जो एक्सपोज हुआ है इसका जवाब उनको देना होगा कि जिस कंपनी का डायरेक्टर और चेयरमैन झुग्गी में रहता हो, वो पचास लाख चंदा आम आदमी पार्टी को कहाँ से दे देती है। और ये इस तरह का हम लोगों का प्रमाण है कि arvind kejriwal कह रहे हैं कोई हमें चंदा दे तो नौ लाख निन्यानवे हज़ार लेंगे और उससे ऊपर जो चंदा लेंगे वो हम पॉलिटिकल अफेयर्स कमेटी से अप्रूव कराएंगे। इसका मतलब जो पचास लाख का फर्जी चंदा आया फर्जी कंपनी से, जो इकतीस कंपनियां बना रखी हैं, तो वो पॉलिटिकल अफेयर्स कमेटी से अप्रूव है, इसलिए जवाब उनको देना होगा।
जवाब
2013 याद कीजिए, 17 जनवरी नितिन गडकरी जी के ऊपर भी यही आरोप लगे थे।
जी।
48 घंटे सरकार को लगे थे, ईडी के अफसर पहुंच गए थे, इनकम टैक्स के अधिकारी पहुंच गए थे। क्या आप कहने की स्थिति में है कि तमाम फर्जी स्थिति में अब कार्रवाई सरकार करने जा रही है, या चुनाव का इंतजार करेंगे तब तक बोलेंगे?
देखिए, कान, कानून काम करेगा, कोई किस अभी हम हम चुना मैं अभी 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 यही तो है पुनप्रसन्न जी, अगर हम अभी कार्रवाई करने लगे तो कहें देखिए सरकार है, इनकी वित्त मंत्री हैं, फंसा रहे हैं।
कब करेगा सरकार आपकी, आपके तहत मातहत सब चीज। मतलब इसका मतलब यह है,
हम जनता की अदालत में जा रहे हैं और सरकार अपना काम करेगी।
इसका मतलब है,
ये BJP का प्रवक्ता बोल रहा है, मंत्री नहीं बोल रहा है।
इसका मतलब है चुनाव, चुनाव लड़ते वक्त कानून अपना काम नहीं करता है, इंस्टीट्यूशन अपना वर्क नहीं करते हैं।
सरकार अपना काम करेगी, हम अपनी अपना काम करेंगे। कर रहा है सर, नहीं नहीं करेगी। आप जब आपका इंटरव्यू रिलीज हो रहा होगा, जब आप हमारे दूसरे किसी प्रवक्ता या नेता के साथ बैठेंगे तो सरकार गतिशील है, सरकार अपना काम करेगी। लेकिन देश की जनता को, दिल्ली की जनता को मालूम होना चाहिए कि ये लोग जो ब्लैक मनी पर भाषण देते हैं, arvind kejriwal और आम आदमी पार्टी ब्लैक मनी को वाइट मनी करने वाली एजेंसी है। ये भ्रष्टाचार में पूरी तरह डूबे हुए हैं। इसका जवाब दीजिए, जिस कंपनी की औकात नहीं हो, अगर पच्चीस करोड़ कमाएगी तो पचास लाख चंदा देगी, वो कंपनी जिसका इनकम ही पच्चीस करोड़ नहीं है वो चंदा पचास लाख कैसे देगी? आम आदमी पार्टी को arvind kejriwal को जवाब देना होगा।
शहनवाज जी, साख पे चलती है नेतागिरी और सरकार भी।
साख पे, और साख की आड़ में कुछ भी कर लेंगे आप,
जी, यही हम कह रहे हैं आपसे। काले धन को लेकर प्राइम मिनिस्टर ने जो बात जिक्र की थी वो कहां गई चीजें?
वो तो सही की
फर्स्ट कैबिनेट की बैठक के बाद जो जिक्र किया गया था, क्या हुआ उसका?
की ना, ट्रीटी है, अगर पहली बार नाम बता देंगे तो दूसरा नाम ही नहीं मिलेगा। और जो लोग काले, जो काले धन में लोग शामिल हैं वो चाहते हैं कि नाम बताएं ही नहीं हम,
यही बात तो क्या अंतर है? मनमोहन सिंह की सरकार, मनमोहन सरकार की साख इसीलिए चली गई, दिल्ली ही नहीं हर जगह वो हार रही है क्योंकि साख नहीं बची।
क्योंकि भ्रष्टाचार में वो डूबे थे, हम नहीं डूबे हैं।
डूबे थे, हम ये नहीं कह रहे हैं आप डूबे हैं या हम ये नहीं कह रहे हैं, हम बार बार कह रहे हैं साख बचा के रखिए, साख बचा कर रखिए, कार्रवाई कीजिए।
हमारी साख को उनकी साख से मिलाकर हमारी साख का अपमान न करें आप। साख बची हुई है, साख बची है इसलिए जीते, क्या समझते हैं झारखंड की जनता अगर पलकों पर बैठा है नरेंद्र मोदी को साख के वजह से, महाराष्ट्र में बिना शिवसेना के लड़े थे, इसी लोकसभा के चुनाव में रिजल्ट दिल्ली में सबसे बड़ा ओपिनियन पोल किया, आप लोग भी करते हैं। सबसे बड़ा ओपिनियन क्या है? वोट। लोकसभा के चुनाव में आठ महीने कबल BJP seven, Aam Aadmi party zero, Congress zero. वो थे जीरो, इस बार भी उनको करेंगे जीरो।
अच्छा, दूसरी पार्टियों को छोड़िए, किरण बेदी का गला पूरी तरह ठीक हो गया, सिर्फ रैली में नहीं करेंगे, अब सबसे बात कर सकती हैं।
देखिए नहीं, किरण बेदी जी हमारी सबसे पॉपुलर नेता हैं, मुख्यमंत्री की उम्मीदवार हैं, मुख्यमंत्री होने वाली हैं। सब जगह डिमांड है, सत्तर के सत्तर सीट पर उनकी डिमांड है, तो सब जगह गई हैं। थोड़ी गले में थोड़ा खराश था और ठीक है, वो पूरी तरह से प्रचार कर रही हैं, रोड शो कर रही हैं।
लग यही रहा है, फेफड़ा मजबूत होना चाहिए, पता नहीं क्यों। इस चुनाव का मतलब ये है, आइए बोलिए निकल जाइए। क्या बोल रहे हैं, क्यों बोल रहे हैं, किसके लिए बोल रहे हैं, कैसी चीजें इंप्लीमेंट होगी, वही कह रहे हैं, सिर्फ बोला जा रहा है।
जनता के लिए, जनता के लिए बोल रहे हैं, बोला नहीं जा रहा, करा जा रहा है। नरेंद्र मोदी की सरकार देश नीति हो या विदेश नीति, हर फ्रंट पर कामयाब है। ए प्लस जनता ने दिया है।
उल्टा पड़ गया किरण बेदी का दाव।
किरण बेदी का दाव उल्टा पड़ गया, रिजल्ट आएगा उस दिन बात करेंगे ना आप। दो तिहाई बहुमत से दिल्ली में जीतेंगे।
करकरडूमा वाली रैली में बड़े बड़े शब्दों में लिखा था, दिल्ली चले मोदी के साथ। किरण बेदी का कहीं नाम था, फोटो छोटी सी लगाई हुई है अभी आपने, लेकिन अब उनके नाम पर नहीं खेल सकते, मोदी पर ही दाव खेल रहे हैं।
अरे भाई देखिए दिल्ली में अब अब दिक्कत यह है, किरण बेदी की तुलना हम नरेंद्र मोदी जी से कर रहे हैं और arvind kejriwal के सामने खड़ा किया है। arvind kejriwal के सामने उनसे लड़ने के लिए किरण बेदी सक्षम है। चालीस साल की सेवा है, ये तो दो साल में नौकरी छोड़कर भाग गए थे।
नहीं तो पार्टी में, पार्टी में क्यों नाराज हो रहे हैं सब?
कोई नाराज नहीं, कौन नाराज नहीं?
नरेंद्र टंडन छोड़ गए,
नरेंद्र टंडन से अभी मिल के आ रहा हूँ, अभी आपके चैनल पर उनका बयान चल रहा है। इमोशनल आदमी है, उनको उनका वो नहीं, वो उनकी सभा लगा रहे थे, डिमांड बहुत था उन पर, इमोशनल होकर उन्होंने कहा और अभी काम कर रहे हैं हमारी पार्टी में।
इमोशनल हो गए थे।
तो इतने वर्षों से shahnawaz hussain, सतीश उपाध्याय, इतने सारे लोग जो काम कर रहे थे, सब तो बेकार हो गया।
कौन बेकार है? हम
बाहर से आप लाए और बिठा दिया सबके ऊपर सब।
बेकार होते तो Third Degree में पुनः प्रसन्न वाजपेयी, श्वेता सिंह और अंजना ओम कश्यप के साथ बैठते। आप बेकार लोगों को बुलाते हैं कभी क्या?
नहीं, वो महत्वपूर्ण नहीं है, लेकिन कम से कम मुख्यमंत्री की उम्मीदवार आपने बाहर से लाकर बिठा दिया ना सबके ऊपर।
देखिए बाहर से नहीं बैठाया,
सतीश जी नॉमिनेशन के दिन पता है कब पहुंचे? जब वो पहुंच गई और नॉमिनेशन के लिए अंदर जा चुकी थी, आखिरी वक्त पर दौड़ते भागते पहुंचे।
नहीं नहीं सतीश जी, वो कोई नाराजगी नहीं है।
नाराजगी नहीं थी, कैसी बात कर?
भारतीय जनता पार्टी का कार्यकर्ता पूरी तरह इकट्ठा है, एकजुट है और पूरी तरह इस चुनाव के अंदर अमित शाह जी के नेतृत्व में हम सब काम कर रहे हैं। एक एक वर्कर लगा है। दिल्ली के चुनाव में दिल्ली का चुनाव है। देखिए पहले जो चुनाव होता था तो राजस्थान मध्य प्रदेश का साथ होता था, महीने ही पिछली बार तीन दिन दिल्ली को वक्त दिया था। अब दिल्ली में चुनाव है तो क्या करें? आम आदमी पार्टी कह रही है इतने लोग आ गए, बाहर से आ गए, मंत्री आ गए, कोई मंत्री नहीं आया, सब कार्यकर्ता है। BJP कार्यकर्ताओं की पार्टी है। नरेंद्र मोदी से लेकर बूथ तक कार्यकर्ता माने जाते हैं।
इसका मतलब है इस देश ने जो एक सरकार देखी उसमें प्राइम मिनिस्टर हो, विदेश मंत्री हो, वित्त मंत्री हो, मानव संसाधन मंत्री हो, बिजली मंत्री हो, जल संसाधन, किसी का भी नाम ले लीजिए, ये सारे लोग जब सड़क पर आते हैं तो अपने मंत्रालय के बारे में कोई बात नहीं करते हैं।
तो
सबकी निगाहों और निशाने में से एक ही है कि सत्ता बस किसी तरह दिल्ली में मिलनी चाहिए।
क्या उनका भारत के नागरिक के नाते उन मंत्रियों का कोई अधिकार नहीं? पार्टी के वर्कर के नाते उनका कोई अधिकार नहीं?
नहीं है सब हिंदुस्तान
अगर दिल्ली में रहते हैं, क्या अपनी कोठी में ताला बंद कर लें कि नहीं साहब, दिल्ली का चुनाव चल रहा है, मंत्रालय देख रहे हैं,
ताला नहीं बंद करे, मंत्रालय देखें, क्या इस देश में एजुकेशन सुधर गया, बिजली 24 घंटे आने लगी, पानी सबको मिलने लगा, क्या वाकई इस देश में बजट अनुकूल हो रहा है, किसान की स्थिति नाजुक नहीं है क्या?
हो रहा है, कोई नाजुक नहीं है।
कौन देखने?
सात महीने में जितना काम किया वो साठ साल में लोगों ने नहीं किया। आज जीडीपी बढ़ रही है कि नहीं? आज महंगाई कम हुई कि नहीं? पेट्रोल डीजल के दाम कम हुए कि नहीं?
तो नसीब से हुआ है, नसीब से हुआ है,
लोगों को तो नसीब हमारा अच्छा तो आप हमारे नसीब पर हसद जलन कुढ़न क्यों है किसी को?
नसीब की बात है ना ना हमें हम तो नसीब की बात कर रहे हैं, नसीब अच्छी बात है भाई, नसीब नहीं नहीं कौन जल रहा है, नहीं नहीं हम आंसू नहीं नहीं कोई आंसू,
अरे अगर नसीब खुदा ने हमारा अच्छा दिया तो किसी को जलने की क्या जरूरत है? दिल जलता है तो जलने दे, उसमें हम क्या करें? वो आंसू बहाएं तो उसमें
से चलेगा आप देश, नसीब भरोसे।
नसीब भरोसे नहीं, राम भी कर्म में विश्वास रखते थे।
ये
अगर राम कर्म में विश्वास नहीं रखते तो फिर वो पूरा पूरा भरोसा।
भरोसा है राम पे, भरोसा है। सीता को पता है कैसे उन्होंने परीक्षा दिलवाई थी?
तो परीक्षा तो दिलवा रहे हैं अब परीक्षा देखिए, अब आप आप उसमें धर्म में ना चले जाएं कि सीता और राम का डिबेट न करें यहाँ।
महिलाओं के साथ सोच लीजिए ना, ना आप जिस भी जी,
मैं आपको ये कह रहा हूँ, राम राम भरोसे मतलब राम सिंबल है, राम राज सिंबल है, यानी सबको न्याय मिले, सबका साथ सबका विकास।
नहीं राम भरोसे एक बड़ा सवाल है, आप बोल रहे हैं नसीब भरोसे, राम भरोसे।
ये हम जब कहते हैं तो सबको लेकर चलने की बात करते हैं, और यही राम राज्य में भी था।
हाँ, नहीं अभी तो राम का नाम लेने से आप लोग खुलकर वैसे भी डरते हैं। मैं पहुंचती हूँ कुछ दिल्ली के मुद्दों पर।
क्यों किसका देखिए आप ना ना हम खुदा का नाम लेने में डरते हैं, ना वाहे गुरु का डरते हैं, ना राम का डरते।
कहाँ खुल के अब थ्री वहाँ आर्टिकल 370 से भाग गए, यहाँ पूर्ण राज्य के दर्जा से, पूर्ण राज्य के मामले से भी पीछे हट गए आप दिल्ली में। इतने वर्षों से जो स्टैंड लिया था सब बेमतलब।
देखिए देखिए दिल्ली के अंदर दिल्ली की जनता को जो सुख सुविधा चाहिए वो नरेंद्र मोदी कमिटेड हैं, देंगे। दिल्ली को वर्ल्ड क्लास सिटी बनाएंगे, दिल्ली के नागरिक गर्व करेंगे। आज भी नरेंद्र मोदी पर फख्र करते हैं।
पूर्वांचली गर्व करेंगे?
पूर्वांचली तो इतना बेइंतहा मोहब्बत करते हैं।
कितने कितने टिकट, कितने? वही तो मैं कह रही हूँ, मोहब्बत के प्रोपोर्शन में टिकट नहीं दिया ना आपकी पार्टी ने।
तो मोहब्बत के प्रोफेशन में क्या गिफ्ट से ही मोहब्बत होता है क्या?
अब ये तो आप उनसे पूछिए, उनको लगेगा कि उनका प्रतिनिधित्व दिल्ली में हो रहा है या नहीं हो रहा है।
नहीं, पूर्वांचल देखिए, मैं तो खुद केंद्रीय चुनाव समिति में हूँ, जहाँ टिकट बंटता है उस कमेटी में बैठा हूँ।
आपसे पूछते हैं कि नहीं सब?
जो पूर्वांचल के उम्मीदवार थे, जितने उम्मीदवार हमको मिले हमने सबको लड़ाए।
आम आदमी पार्टी ने 11 टिकट दिए हैं पूर्वांचल में।
अरे उनके यहाँ उम्मीदवार हारने वाले लोग हैं, किसी को पकड़ के दे देते हैं। पिछली बार भी दे दिया था हमारे यहाँ।
लेकिन जीत भी गए थे।
नहीं, पिछली बार तो जीत गए, कांग्रेस की नाराज़गी का फ़ायदा उनको कई जगह मिल गया था।
आप लोगों को क्यों नहीं मिला था?
हम लोगों के खिलाफ क्या नाराज़गी है किसी की, बताइए?
नहीं, क्यों नहीं मिला था? पूर्ण बहुमत।
नहीं, हमारे पास जो उम्मीदवार हैं उनको लड़ कब
पिछली बार तो मोदी लहर अपने पीक पर थी। जब दिल्ली में चुनाव चल रहे थे तब आप लोगों के हिसाब से दिल्ली में
सात में जीरो साठ जीते थे ना मोदी लहर में, लोकसभा के चुनाव में।
लोकसभा में उससे ठीक पहले जब दिल्ली चुनाव हुए,
नहीं, विधान विधानसभा विधानसभा चुनाव में जो दिल्ली में चुनाव लड़े, तीन चार सीटें कम रहेगी, नहीं तो सरकार तो बना लेते। पिछले चुनाव में भी arvind kejriwal की पार्टी नंबर वन नहीं थी, नंबर वन पार्टी BJP थी, नंबर वन पार्टी BJP है और नंबर वन पार्टी BJP रहेगी।
दिल्ली में कितने लोग आए हैं बाहर से?
दिल्ली में दिल्ली छः के अलावा और गांव के अलावा तो सब लोग बाहर से ही आए।
नहीं, जो आप लोग प्रचार के लिए बुलाए हैं, कितने लोग हैं, उनकी तादाद कितनी बड़ी है?
जिसका भी दिल कर रहा है कार्यकर्ता का, क्या बाहर पे कोई इमरजेंसी लगी है, कोई आ नहीं सकता? हर कार्यकर्ता को लगता है।
नहीं, सबको कहा गया कि आप भेजिए लोगों को। मंगल हम नहीं, पटना वाले हम, हम सुना देंगे, उसमें क्या है, हमने रिपोर्ट में दिखाया डेढ़ सौ लोग वहां।
नहीं, किसी को नहीं भेजेंगे। अरे आज ही, आज मैं आपके प्रोग्राम में आ रहा था, मेरे यहाँ भागलपुर से लोग आ गए, अठारह आदमी आए। हमने कहा क्यों आए हो? बोले साहब प्रचार करने, इसके झूठ, arvind kejriwal की झूठ का पर्दाफाश करने आए। तो कौन रोकेगा? पूरे देश के अंदर नाराजगी है उनके खिलाफ।
ये जो दिल्ली का प्रयोग है कि बाहर से लोगों को बुला लीजिए,
और अच्छा ये बताइए, आम आदमी पार्टी में कितने लोग बाहर से आए थे पिछली बार, इस बार कितने लोग आए?
आप उससे अपनी तुलना कर रहे हैं।
नहीं नहीं,
जुम्मे जुम्मे दो साल हुआ है उसको पार्टी बने हुए, आप उसके प्रपोर्शन में अपने आप को नेशनल पार्टी के तौर पे खड़ा करना चाहते हो।
अच्छा वाह वाह, ये तो ये हुआ कि हंसो तो बगावत और रो तो बगावत।
नहीं नहीं, हंसो तो बगावत।
हम उनसे लड़ रहे हैं, आपका पहला ही सवाल उससे शुरू हो रहा है कि आप ऐसा एडवर्टीजमेंट दे रहे हैं। तो यहाँ पर लड़ाई में कांग्रेस नहीं है, यहाँ पर लड़ाई में झूठ का पर्दाफाश करने हर हिंदुस्तानी का हक है कि एक आदमी जो लोगों के इमोशन से खेला है, झूठ बोलकर लोगों के बीच में खड़ा हुआ है, उसके झूठ का पर्दाफाश हर हिंदुस्तानी को करने का का फर्ज है।
BJP में रहना कितना मुश्किल साबित होता है जब साक्षी महाराज कुछ बोल देते हैं, योगी आदित्यनाथ कुछ बोल देते हैं, साध्वी प्राची कुछ बोल देती हैं, चार बच्चा नहीं। अब तो लोग सोच रहे हैं अगर वोट किया तो सरकार बनी तो चौदह फरवरी को सड़क पर वैलेंटाइन डे मना भी पाएंगे या नहीं?
देखिए, मैं BJP का प्रवक्ता हूँ, कौन क्या बोले उस बयान का महत्व नहीं है, जो, जो प्रवक्ता कहे उसी बयान का महत्व है।
हाँ, कैसे नहीं है?
तो देखिए भारत
क्या बात करें आप, सांसद है, देश की संसद में बैठता है, सवाल ना पूछे जनता।
नहीं कह दिया गया, जो साक्षी महाराज को तो नोटिस गया ना, कहा गया कि भाई आप इस तरह का बयान आपने क्यों दिया, नोटिस दिया
लेकिन नोटिस का डर नहीं रहा होगा तभी तो बाकी लोग भी बोलते गए, बोलते ही गए, बोलते ही गए।
नहीं। कोई हमारे पार्टी में एक भी बयान ऐसा नहीं आ रहा जिससे किसी के जज्बात मजरूह हों।
आपकी पार्टी में आपकी अहमियत क्या है, आप कहाँ खड़े हैं?
मैं
हाँ, जो एक वक्त पर मंत्री था, जो एक शख्स आज भी सड़कों पर निकल रहा है, कोशिश कर रहा है अपनी जगह में, क्या कोटरी है जो हावी रहती है भारतीय जनता पार्टी में?
देखिए, मैं भारतीय जनता पार्टी में मैं राष्ट्रीय प्रवक्ता हूँ, मैं केंद्रीय चुनाव समिति का सदस्य हूँ। मेरे यहाँ बिहार से मैं अकेला उसके अंदर हूँ, पांचवीं बार हूँ। जो डिसीजन मेकिंग कमेटी है उसमें मैं बैठता हूँ और पार्टी में पूरी इज्जत मुझे मिली हुई है। जहाँ तक कोटरी का है, ये सब चर्चा होती है बाहर में।